Compound financial instrument एक ऐसा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जिसमें लायबिलिटी और इक्विटी दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। अगर आप एग्जाम्पल के थ्रू से देखें तो जो कन्वर्टिबल डिबेंचर होता है, उस कन्वर्टिबल डिबेंचर में मान लीजिए एक ऑप्शनली कन्वर्टिबल डिबेंचर है, तो उसमें क्या है कि जब तक वो डिबेंचर जिंदा है तब तक कंपनी को इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ रहा है, और अगर डिबेंचर होल्डर बोलेगा मुझे पैसे वापस चाहिए तो कंपनी को डिबेंचर होल्डर को प्रिंसिपल भी रिडीम करके देना पड़ेगा। So that is pure pure liability का पार्ट। और कन्वर्टिबिलिटी क्या हो गया कि अगर डिबेंचर होल्डर ने बोला कि नहीं मेरे को मैच्योरिटी के वक्त इक्विटी शेयर वापस चाहिए, मेरे को पैसा नहीं चाहिए, सो अब उनको इक्विटी शेयर देना पड़ेगा। तो उस कन्वर्टिबल डिबेंचर के अंदर दोनों पोर्शन है। अगर आप प्लेन कन्वर्टिबल डिबेंचर इशू करते तो आपको खाली पैसा रिटर्न देना पड़ता, दैट्स ए प्योर लायबिलिटी। लेकिन अगर आप एक कन्वर्टिबल डिबेंचर इशू करते हैं तो उसमें एक इक्विटी कंपोनेंट भी आ जाता है। तो कहते हैं कि अगर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसके अंदर लायबिलिटी कंपोनेंट और इक्विटी कंपोनेंट दोनों हैं तो उसको कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। और अगर आपने कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट इशू करने में से एक लाख बीस हजार रुपया लिया सामने वाले आदमी से, तो आपको उस वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को डिवाइड करना पड़ेगा between liability component and equity component, और उसका जो प्रोसेस है डिवाइड करने का वो Ind-AS जो वन जीरो नाइन है उसमें एक्सप्लेन्ड है, बट वो अभी डिस्कशन का मुद्दा नहीं है। मान लीजिए लायबिलिटी कंपोनेंट सौ रुपए का और इक्विटी कंपोनेंट बीस रुपए का है, तो आपको लायबिलिटी में सौ रुपए दिखाने पड़ेंगे और इक्विटी में ट्वेंटी रुपीज दिखाना पड़ेगा।